आज हम एक नया वीडियो लेके आया जिसमें हम दिखाएंगे कि दो विलेज मैप कैसे जॉइन करते हैं AutoCAD में हमारे पास अभी दो विलेज मैप है और दोनों विलेज एक ही जगा में हैं मालब दोनों एक साथ है लेकिन इसका मैप अलग-अलग है मालब यह बला पोर्शन के साथ यह इस मैप का यहाँ पे अटाच होगा तो यह AutoCAD में हम जब अटाच करते हैं इमेज जब इंपोर्ट करते हैं तब यह ऐसे आता है कि एक बाउंडरी रहता है उसका तो आप लोग को हमारा चैनल में स्वागत है अगर आपने हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लिजे अगर यह वीडियो आपको पसंद आया तो ज़रूर लाइक कीजिए तो हम वीडियो सुरू करते हैं तो यह दो मैप का पहले तो मैं आपको दिखाते हैं कि क्या प्रॉब्लम आता है यह बाला जो एडिया है पॉर्शन है दो पॉइंट है यह दो पॉइंट और यह दो पॉइंट दोनों एक साथ जाइन होना चाहिए तो नॉर्मली अगर यह इमेज को हम हम simply move command से move करते हैं तो ऐसे base point select करके ऐसे move करते हैं पर उसमें क्या होता है दो image overlap हो जाता है इसका बाकी का जो हिस्सा है वो दिखाए नहीं देता है तो इसको हम solve करने के लिए एक तरीका है जो अभी हम आपको बताएंगे तो मैंने undo कर दिया तो simple एक trick है ज्यादा कुछ इसमें है नहीं साइद आपको बहुत लोगों को पता भी है कि क्या करने जा रहा हूं मैं तो आप comment करके बता सकते क्या करने जा रहा हूं मैं तो सबसे पहले तब को image को select करना है और हां make sure कि आपके पास 2017 से अबाब version हो क्योंकि low version में यह possible नहीं होगा साइद ठीक है तो मैं 2018 यूज़ कर रहा हूं तो इस image को select करने के बाद यहाँ पर एक option दिएगा create clipping boundary और आप image clip comment भी यूज़ कर सकते हैं तो ऐसे create clipping boundary करके उसका यहाँ पर बहुत सरा option है select polyline, polygonal, rectangular, invert clip, etc. तो हम क्या करेंगे? polygonal करेंगे because हमें यह round shape का चाहिए map got it? तो इसको हम करेंगे polygonal तो इसके लिए p enter करना पड़ेगा simply p type कीज़े और enter कीज़े तो इसके बाद इसको आपको clip करने के लिए बोल रहे image clip specify first point so अभी हम इसको जितना जरुरत है उतना click कर लेंगे cut it तो पहले तो हम ऐसे करते हैं यहाँ पर एक point कर दिया इसके बाद यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर दिन यहाँ पर click कर दिया बाकी हम ऐसे करके इसको ले ले लेते हैं बाकी तो match हो ही जाएगा that's it तो इसके बाद क्या करना है आपको enter करना है तो यह clip हो गया तो अभी असान है कि इसको यहाँ पर लाना विकाज अभी आप इसको move कर सकते हैं हाँ इसमे एक और बात है join करने से पहले normal आप move command यूज करेंगे तो वो इसमे scale और rotation का problem हो सकता है तो इसी लिए आपको align command यूज करना होगा जैसे कि आप देख सकते हैं कि हाँ पर rotational problem है कूछ और बीच में scale का भी problem हो सकते हैं तो हम रिस्क नहीं लेंगे तो simply हम क्या करेंगे पहले तो इसको undo करते हैं तो इसको में delete कर देता हूँ इसको थोरा नजदिक लेकर आते हैं तो हमें ये जो दो point है ये दो point में fit करना है तो हम align command यूज करेंगे तो align command का al enter align command then align select objects तो इस object लो में align करूँगा okay then enter fast source point ठीक है ये हमारा sorry source point हम यहाँ पे होगा ये है source point ये source point ये बोल रहा कि fast destination point मैं चाहता हूँ ये source point यहाँ पे इस destination में जाए तो इसका बीच में click करना है click कर दिया उसका बोल रहा है specify second source point तो हम यहाँ पे जाएंगे second source point में ये रहा हमारा second source point यहाँ पे click किया तेन बोल रहा है कि second destination तो हम ये second destination में जाके click कर देंगे तो उसके बाद third source point आप दे सकते हैं वाट हमारे पास अभी फिलाल दो ही point है तो हम दोनों ही use करेंगे ठीक है तो उसके बाद हम simply enter बर सकते हैं अभी ये क्या बोल रहा है scale object based on alignment points हाँ विल्कुल क्यूंकि scale का problem हो सकता है तो ये solve हो जाएगा तो हम इसको yes कर देंगे देखिए ये बिताएगा कि यहाँ था यहाँ से वो यहाँ पे आगया सब हो गया हमारा दो revenue में आप join हो गया तो ऐसे हम इसको कर सकते हैं तो hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा और ये वाला जो map है इसको भी आप clip कर सकते हैं उसका जितना जरूरत है मैं एक गरवार इसको करके दिखा देता हूं clipping boundary polygonal and then ऐसे करके यहां से सुर करते है ये point देन यहां पर देन यहां से क्योंकि ये वाला तो उसका image का part already है हमारे पास तो हम गो नहीं चाहिए now enter that's it so देखिए हमारा दो image दो village map join हो गया अभी इसको आप digitize कर सकते है इसको अभी जो भी आपका काम है उसका further works इसमें कर सकते है so thank you guys for watching this video आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए अच्छा नहीं लगा कुछ और है हमने कुछ गलती किया तो dislike कर सकते हैं और comment में हमें बताइए कि क्या गलती है तो हम उसको दूसरा वीडियो में उसको जरूर लेंगे उसको account में वीडियो गनाने से तो ठीक है मिलते है अगला वीडियो में टेक क्या